ये video science class ten chapter ten का पार्ट 19 है और अब हम पढ़ने वाले हैं रे डायग्राम्स को और अभी हम लोग पढ़ने वाले हैं कॉन्वेक्स लेंस में रे डायग्राम को। तो इसके पहले मैंने आपको बताया है कि जो कॉन्केव मिरर का रे डायग्राम था, ठीक उसी प्रकार से हम लोग कॉन्वेक्स लेंस का भी रे डायग्राम पढ़ते हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर कॉन्केव मिरर का रे डायग्राम मैंने दिखाया है। तो कॉन्केव रे कॉन्केव मिरर के रे डायग्राम में हम लोगों ने प्रिंसिपल एक्सिस पर अलग अलग जगह ऑब्जेक्ट को रखा था और उसके बाद हम लोगों ने इमेज फॉर्मेशन देखा था। तो चलिए हम लोग उसी को थोड़ा रिवाइज करते हैं और यदि यह आपको याद है तो सीधे हम लोग वहाँ बढ़ सकते हैं। तो इस प्रकार से ये F था, P था, ये है C और यह है इन्फिनिटी, इधर मैंने बताया था। तो सबसे पहले ऑब्जेक्ट को हम लोग कहाँ रखते हैं? इन्फिनिटी पे। फिर ऑब्जेक्ट को कहाँ रखते हैं? इन्फिनिटी और सी के बीच में कहीं भी। फिर उसके बाद कहाँ रखते हैं? सी पर। फिर कहाँ रखते हैं? सी और एफ के बीच में कहीं भी। फिर एफ पर और फिर एफ और पी के बीच में कहीं भी। तो ये छह पोजीशन हम लोगों ने देखा था। तो ठीक इसी प्रकार से लेंस में भी हम लोगों को यही करना है। लेंस में थोड़ा सा अंतर है। लेंस में बस इतना सा अंतर है कि आपको दो सरफेस है इधर। यह देखिए, यह मैंने लेंस बना दिया। तो लेंस में बस यह फर्क हो गया आपका। अच्छा, कॉन्केव मिरर और कॉन्वेक्स लेंस, यही दो महत्वपूर्ण है। इन्हीं को हमको मेन रूप से हम लोगों को पढ़ना है। तो देखिए, कॉन्केव कॉन्वेक्स लेंस यदि हम लोगों ने बना दिया तो कॉन्वेक्स लेंस में ये हो गया आपका ऑप्टिकल सेंटर, इधर भी हो गया आपका F1, इधर हो गया F2, इधर से क्या हो गया C1 और इधर से क्या हो गया C2। तो अब यहां भी ऑब्जेक्ट उसी प्रकार से रखना है। ये हो गया इन्फिनिटी, तो यहां भी ऑब्जेक्ट उसी प्रकार से रखना है। सबसे पहले इन्फिनिटी पर रखना है, फिर कहाँ रखना है? इन्फिनिटी और सी के बीच में कहीं रखना है, फिर सी पे रखना है, फिर सी और एफ के बीच में रखना है, फिर एफ पर रखना है, फिर एफ और ओ के बीच में रखना है। तो देखा आपने सेम पैटर्न पे हम लोगों को कॉन्केव मिरर और कॉन्वेक्स लेंस पर चलना है और ठीक उसी प्रकार से इमेज भी बनता है। जैसे मैं बता रहा हूं आपको, थोड़ा सा रिवाइज करा दूं मैं आपको। तो मैंने आपको बार बार बोला था कि आप इसे एक बार रिवाइज कर ले, याद कर ले, तो लेंस आपको बहुत आसानी से समझ में आएगा। तो जैसे मैंने बताया था कि इन्फिनिटी पर रखे थे हम लोगों ने, रखा था हम लोगों ने ऑब्जेक्ट को, तो इमेज कहाँ बन रहा था? एफ पर। आप देख सकते हैं इमेज एफ पे।
ठीक इसी प्रकार लेंस में भी आपको वही चीज़ है, मैं बता रहा हूँ लेंस में कैसे वही चीज़ है। इसके बाद हम लोगों ने कहाँ रखा था, सी एक स्टेप आगे हम लोगों ने किया था, ऑब्जेक्ट को एक स्टेप आगे किया था तो इमेज एक स्टेप आगे चला गया था, याद आ रहा होगा आपको। तो ऑब्जेक्ट को जब एक स्टेप आगे किया तो इमेज एक स्टेप आगे आया, तो एफ और सी के बीच में कहीं भी बनना शुरू हो गया। फिर इसको एक स्टेप आगे हम लोगों ने किया था, इसको सी पे रखा था, तो यहाँ से भी यह कहाँ पे आ गया था, सी पे आ गया था। तो ये देखिए तीसरा पोजीशन। फिर एक स्टेप आप इधर करिए तो ये एक स्टेप इधर आ जाएगा, मतलब जब सी और एफ के बीच में कहीं भी रखेंगे तो ये सी से कहीं दूर बनेगा। तो आप देखिए सी और एफ के बीच में कहीं भी रखा तो ये सी से दूर बन रहा है। फिर एक स्टेप इसको यहाँ लाएँगे, एफ पे यदि ऑब्जेक्ट को रखेंगे तो ये यहाँ एक स्टेप आगे आएगा, मतलब इन्फिनिटी पे। यदि एफ पे रखा तो कहाँ चला गया, इन्फिनिटी पे। और एक यही एक्स्ट्रा हम लोगों ने पढ़ा था। तो ठीक इसी प्रकार जो कॉनकेव, ठीक इसी प्रकार जो कॉन्वेक्स लेंस हम लोग पढ़ने वाले हैं उसमें भी ऐसे ही आपको इमेज फॉर्मेशन है, एकदम उसी प्रकार से। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर एक कॉन्वेक्स लेंस है जिसका छह पोजीशन मैंने बना दिया है, इन्फिनिटी बना दिया है, बियॉन्ड सी या इन्फिनिटी और सी के बीच में कहीं भी, सी पर है, सी और एफ के बीच में कहीं भी है, एफ पर है, एफ और ओ के बीच में कहीं भी है। इस प्रकार से छह पोजीशन जो हम लोगों ने कॉन्केव मिरर में पढ़ा था वही कॉन्वेक्स लेंस में भी हम लोगों को पढ़ना है। और इमेज भी आप देखेंगे ठीक वैसे ही बन रहा है, लेकिन लेंस में मैंने आपको बताया है, लेंस में और मिरर में यह अंतर है कि लेंस में रिफ्रैक्शन के कारण जो इमेज बनेगा वह दूसरे तरफ बनेगा, और इसमें जो रेज हम लोगों को पास कराने हैं वह भी अलग-अलग प्रकार के रेज हैं, जो कि मैंने पीछे के वीडियो में आपको पढ़ाया है। तो आइए चलिए हम लोग कंपेयर करते हैं और देखते हैं कैसे इसको आसानी से याद किया जा सकता है। तो आपको तो एक बात याद ही होगा कि यदि सी पर रखा जाता था तो कहाँ बनता था, सी पर। तो यहाँ भी देखिए यदि सी को यहाँ टू एफ कहा जा रहा है तो यदि सी को यहाँ रखेंगे यानी कि टू एफ को रख, पर रखेंगे तो टू एफ पे बन रहा है, एकदम सेम टू सेम। चलिए शुरू से हम लोग करते हैं। यदि इन्फिनिटी पे रखा था तो कहाँ बनता था, एफ पर। तो यहाँ भी देखिए यदि इन्फिनिटी पे कोई ऑब्जेक्ट रखा हुआ है, हम लोग शुरू से करते हैं तो इन्फिनिटी पे कोई ऑब्जेक्ट रखा हुआ है तो देख सकते हैं कि उसका इमेज कहाँ बनेगा, एफ पे, बहुत ही छोटा बनेगा, लेकिन कहाँ बनेगा, एफ पे बनेगा। यह दूसरी ओर बन रहा है, यह आप ध्यान देंगे कि यह कहाँ बन रहा है, दूसरी ओर बन रहा है। दूसरा, सी और के बीच में कहीं भी हम लोगों ने रखा था तो आप देख सकते हैं यही है सी वन या कि टू एफ बी वन भी कह सकते हैं इसको, और यहाँ इन्फिनिटी, इनके बीच में हम लोगों ने जब रखा तो देख सकते हैं आप एफ और टू एफ मतलब सी के बीच में बन रहा है। तो आप याद करिए एक स्टेप जब इसको हम लोगों ने यहाँ रखा था तो एक स्टेप यहाँ आया था, यानी एफ और सी के बीच में बन रहा था, तो यहाँ भी एफ और सी के बीच में बन रहा है। नेक्स्ट एक स्टेप इसको आगे बढ़ाएँगे, यदि सी पे रखा जाए इसको, तो आपने देखा था कि ये सी पे बन रहा था, तो यहाँ देखिए ये सी पे रखे तो सी पे ही बन रहा है।
नेक एक स्टेप और लाएँगे सी और एफ़ के बीच में। तो यदि यहाँ हम लोगों ने ऑब्जेक्ट रखा तो बताइए कि ये इधर बनता था तो ये बस दूर भागेगा, यही याद रखना है कि यदि एक स्टेप इधर लाएँगे तो ये एक स्टेप इधर बढ़ जाएगा, यदि एक स्टेप आप इधर लाएँगे तो ये एक स्टेप इधर बढ़ जाएगा। तो बहुत आसानी से आप इसको याद कर सकते हैं। जैसे जैसे आप ऑब्जेक्ट को इस प्रकार से लाएँगे वैसे वैसे इमेज इस प्रकार से आगे की ओर बढ़ता जाएगा एक एक स्टेप। इन्फिनिटी है तो एफ, इन्फिनिटी और सी के बीच में है तो एफ और सी के बीच में, फिर आपका सी पर है तो सी पर आ जाएगा, सी से एक स्टेप आगे बढ़िएगा तो ये एक स्टेप आगे बढ़िएगा, और मान लीजिए अपने एफ पे, आप एफ पे रखेंगे तो ये कहाँ चला जाएगा, इन्फिनिटी पे चला जाएगा। तो एकदम वैसा ही है, यदि आप समझना चाहें तो बहुत आसानी से समझ सकते हैं। एक पोजीशन जो हम लोग बार बार याद कर रहे हैं, पी और एफ के बीच में याद करिए, पी और एफ के बीच में हम लोगों ने देखा था ये पीछे की ओर बन रहा था, तो यहाँ ओ और एफ है तो यहाँ पर पीछे इसका यह है तो ये इस साइड बनना चाहिए, तो वैसे ही होगा। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर एफ और ओ के बीच में रखा गया है तो इसी सेम साइड में इमेज बनता है। आप देख सकते हैं यहाँ इमेज कैसा बन रहा है, वर्चुअल इमेज बन रहा है और इरेक्ट इमेज बन रहा है। तो अब मुझे उम्मीद है कि दोनों आपको याद हो गए होंगे, कॉन्केव मिरर भी और कॉन्वेक्स लेंस भी। तो चलिए अब हम देखते हैं कि ये जो ऑब्जेक्ट बन रहा है वह रियल है या वर्चुअल है। तो आप देख सकते हैं ये सब रियल इमेज बन रहा है, क्योंकि एक्चुअली में यहाँ पर क्या हो रहा है, रेज कट रहे हैं, इसलिए ये कैसा बन रहा है, रियल इमेज। फिर आप देखेंगे कि ये तो वर्टिकल है इस प्रकार से, तो ये जो इमेज बना यदि रियल है तो मैंने बता दिया था आपको कि रियल इमेज कैसा होता है, इस प्रकार से होता है, जिसे हम लोग कहते हैं इन्वर्टेड। यहाँ भी देख सकते हैं आप रियल इमेज क्या होगा, इन्वर्टेड। तो यहाँ आप देख सकते हैं एक पोजीशन ऐसा है जब सी पर ऑब्जेक्ट को रखा गया और सी पर ही इमेज बन रहा है, C1 और C2 पर, तो इमेज क्या होगा, इक्वल साइज का होगा ऑब्जेक्ट के। लेकिन यहाँ पर आपने क्या देखा, यहाँ पर सबसे पहला कंडीशन में बहुत छोटा बनता है, दूसरा कंडीशन में छोटा बनता है, तीसरा कंडीशन में बराबर बनता है, चौथा कंडीशन में बड़ा बनता है, पांचवा कंडीशन में और बड़ा बनता है और छठा कंडीशन में भी बड़ा बनता है। तो आप ये सब बातें एकदम याद होनी चाहिए। यदि ये बातें आपको याद नहीं है तो आप एग्जाम में इससे प्रश्न या फिर न्यूमेरिकल से प्रश्न बिल्कुल भी नहीं कर पाएंगे। तो अब हम लोग देखते हैं यहाँ पर, तो आप देख सकते हैं यहाँ इस कंडीशन में जो इमेज बना है वह वर्चुअल बना है और क्या बना है, बड़ा बना है। यहाँ पर आप देखेंगे इन्फिनिटी पे जो इमेज बनेगा वह भी क्या होगा, बहुत बड़ा बनेगा। तो आप प्रत्येक कंडीशन को याद रखें तो न्यूमेरिकल आपका सॉल्व हो जाएगा। इसके बाद के वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे कॉन्वेक्स लेंस से इमेज बनना। तो मैं छोटे-छोटे वीडियोस बना रहा हूं ताकि आपको प्रॉब्लम ना हो रिवाइज करने में या फिर पढ़ने में। और इसके बाद हम लोग ने देखा था कि थ्री स्टेप्स में हम लोग फिर न्यूमेरिकल्स को करते हैं। तो पहला स्टेप क्या हो गया आपका, रे डायग्राम हो गया। दूसरा स्टेप क्या हो गया आपका, साइन कन्वेंशन हो गया। और तीसरा स्टेप क्या हो गया, फॉर्मूला हो गया। यदि ये आप जानेंगे तो फिर आप इस जो भी न्यूमेरिकल उसको आसानी से सॉल्व कर पाएंगे। तो अभी हम लोग इसके बाद कॉन्केव लेंस में जो इमेज फॉर्मेशन होता है वह देखेंगे और उसके बाद के वीडियो में हम लोग फिर साइन कन्वेंशन और फिर फॉर्मूला वगैरह पढ़ेंगे। फिर हम लोग न्यूमेरिकल बनाना शुरू करेंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।